आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमारे पास क्वेश्चन का दिया हुआ है कि पृथ्वी से पाँच मीटर की ऊंचाई पर एक पिंड विरामावस्था में स्थित है। मुक्त रूप से नीचे गिरने पर यह 10 मीटर पर सेकंड के वेग से पृथ्वी तल पर पहुँचता है। स्मॉल जी का मान कितना है? 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, ये स्मॉल जी क्या होता है? पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण। अब हमसे कहा गया है सिद्ध कीजिए ये आंकड़े यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे हमें ये सिद्ध करना है कि हमारा जो दिए हुए ये आंकड़े हैं ये जो है यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि करते हैं। ठीक, तो यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम ये होता है कि जब कोई भी पिंड यहाँ पे क्या है कि ऊर्ध्वाधर दिशा में गति कर रही हो तो उसके और यहाँ पे क्या हो, बाह्य कोई बल नहीं लग रहा है, मतलब कोई बाह्य बल यहाँ पे कार्यरत नहीं है, तो उसकी जो गतिज ऊर्जा और जो इसकी स्थितिज ऊर्जा का योग है वो हर जगह पे क्या रहेगा, नियत रहेगा। ठीक है, और गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग को ही हम क्या कहते हैं, उसकी यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, यानी यहाँ पे क्या है, हमसे इसका मतलब यहाँ पे ये हुआ कि ई जो है, ई हमने माना यहाँ पे क्या, ये यांत्रिक ऊर्जा है, क्या है, यांत्रिक ऊर्जा है ये ई। ठीक, ये ई क्या है, यांत्रिक ऊर्जा है। ई बराबर क्या होता है, के प्लस यू. यहाँ पे के क्या है, के गतिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा, और यू क्या है, यू जो है स्थितिज ऊर्जा है, ऐसा हमने यहाँ पे मान लिया है। ठीक, तो ऊर्ध्वाधर दिशा में गति के लिए क्या होगा, ये जो है हमारा क्या है, नियतांक रहेगा। ठीक है, ये क्या है, नियतांक है। ठीक है, मतलब जो ई है यानी यहाँ पे k प्लस यू का मान जो है वो नियतांक रहेगा। ठीक, मतलब नियत रहेगा। यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि गतिज ऊर्जा नहीं बदलेगी, गतिज ऊर्जा भी बदल सकती है और स्थितिज ऊर्जा भी बदल सकती है, लेकिन इनका जो योगफल है वो नियत रहेगा हर जगह पे। ठीक, यानी हम अगर कहें तो किन्हीं दो बिंदुओं की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए पहले यहाँ पे चित्र बना के देख लेते हैं। ठीक, तो यहाँ पे क्या है, हमसे कहा गया पृथ्वी से पाँच मीटर की ऊंचाई पर एक पिंड विरामावस्था में स्थित है, यानी यहाँ पे हमने मान लिया ये हमारा तल जो है पृथ्वी का है। ठीक है, ये हमारा तल क्या है, ये हमारा पृथ्वी तल है। इस तल से पाँच मीटर की ऊंचाई पे, यानी यहाँ पे क्या ये मान लिया हमारा कोई पिंड है जो इस समय जो है क्या है कि पृथ्वी तल से हमारी पाँच मीटर की ऊंचाई पे है। ठीक है, ये ऊंचाई कितनी है, ये ऊंचाई पाँच मीटर है। ठीक, मुक्त रूप से नीचे की तरफ़ गिरने पर, अब यहाँ से इसको मुक्त रूप से मतलब यहाँ पे क्या है, इसको अपने, इसको बस यहाँ से छोड़ दिया गया है, ये मुक्त रूप से नीचे गिर रहा है। ऐसा नहीं है कि इसको फेंका गया है किसी वेग से, नहीं। मतलब यहाँ पे क्या इसका जो प्रारंभिक वेग होगा, वो ज़ीरो हो जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या है, इसके यहाँ यहाँ पे जो वेग है, उसको हमने we one से दिखा दिया। We one कितना है? We one हमारा क्या है? ज़ीरो मीटर पर सेकेंड है, ठीक। मीटर पर सेकेंड यहाँ पे क्या होता है? वेग का मात्रक होता है, ठीक। अब इसका जो द्रव्यमान है, उसको हमने यहाँ पे एम मान लिया है, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, जो ऊंचाई ये है, इसको हमने यहाँ पे एच वन मान लिया है, ठीक। अब क्या है, हमसे कहा गया है क्या कि जब ये पृथ्वी पर पहुँचता है, ठीक है, मतलब यहाँ पे क्या है, ये किसी समय यहाँ पे क्या हुआ होगा, कुछ समय बाद बाद ये यहाँ पहुँच गया होगा, मतलब पृथ्वी तल पे पहुँच गया होगा, ठीक। तो पृथ्वी तल पे पहुँचने पे क्या है कि इसका जो वेग है, ठीक है, वो कितना है, वो यहाँ पे 10 मीटर पर सेकेंड है, ठीक। क्या है, ये वही पिंड है जो ये है, मतलब यहाँ पे इसका द्रव्यमान भी क्या होगा, एम ही होगा, और यहाँ पे इसका जो वेग है वो कितना हो गया है, अब 10 मीटर पर सेकेंड हो गया है, ठीक। तो इसको हमने v2 मान लिया, v2 कितना हो गया, 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक। अब इसकी, इस पिंड की जो है पृथ्वी तल से ऊंचाई कितनी हो जाएगी, अब ये पृथ्वी तल पर है तो यानी इसकी ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई इसकी ज़ीरो हो जाएगी, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, h2, इसको मान ले तो h2 कितना हो जाएगा, ज़ीरो मीटर हो जाएगा, ठीक है। और हमसे ये बताना है कि सिद्ध कीजिए कि यहाँ पे जो है ये आंकड़े हमारे जो है यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि करते हैं। तो अगर हम ये सिद्ध कर लेते हैं कि इस बिंदु पे, यानी जो उच्चतम बिंदु है, इस जगह पे जो इसकी कुल यांत्रिक ऊर्जा है, और यहाँ जो यहाँ पे यानी कि यहाँ पे निम्नतम बिंदु पे यानी पृथ्वी तल पे जो इसकी यांत्रिक ऊर्जा है, दोनों अगर बराबर हैं तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या है कि ये मतलब इस तरीके से हम सिद्ध कर सकते हैं कि ये आंकड़े जो है यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए इस जो उच्चतम बिंदु पे जो गतिज ऊर्जा उसको हमने यहाँ पे K1 मान लिया, ठीक, और इस बिंदु पे जो स्थितिज ऊर्जा उसको हमने यहाँ पे U1 मान लिया, और इस बिंदु पे जो स्थितिज ऊर्जा होगी उसको यहाँ पे E1 से दिखा दिया, ठीक। और यहाँ पे यहाँ पे जो दूसरा बिंदु है, मतलब यहाँ पे पृथ्वी तल पे क्या है, जो गतिज ऊर्जा वो K2 है, और जो इसकी स्थितिज ऊर्जा वो U2 है, और यहाँ पे क्या है, इसकी कुल यांत्रिक ऊर्जा क्या है, E2 है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है, अगर हमने यहाँ पे ये सिद्ध कर दिया कि जो E1 है, मतलब हमें यहाँ पे ये सिद्ध करना है कि E1 बराबर E2, या हम यूँ कहें कि E1 क्या होगा, E1 हमारा हो जाएगा क्या, K1 plus U1, ठीक, और E2 क्या हो जाएगा, K2 plus U2, ठीक। तो अगर हम ऐसा सिद्ध कर देते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हम सिद्ध कर लेंगे कि यहाँ पे ये जो आंकड़े हैं वो यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे इसके लिए हम पहले यहाँ पे क्या निकालेंगे, पहले यहाँ पे E1 निकालते हैं, ठीक है, E1 निकालते हैं। E1 क्या हो जाएगा, E1 हम जानते हैं क्या होगा, K1 plus U1, यानी यहाँ पे क्या होगा, इस बिंदु पे यांत्रिक ऊर्जा है, कुल यांत्रिक ऊर्जा है, वो इसकी गतिज ऊर्जा और इसकी स्थितिज ऊर्जा के योगफल के बराबर होगी, ठीक। तो के वन कितना हो जाएगा, देखिए के वन हो जाएगा हमारा half M V one square, ठीक है। तो ई वन कितना हो जाएगा, देखिए के क्या होता है, हाफ और गुणित द्रव्यमान, ठीक है। द्रव्यमान कितना हमने एम मान लिया है, तो यहाँ पे एम आ गया, गुणे यहाँ पे क्या इसकी, यहाँ पे क्या इसका वेग इस बिंदु पे, तो वो कितना है, वो यहाँ पे जो है we one है, तो यहाँ पे we one का स्क्वायर हो गया, प्लस यहाँ पे जो स्थितिज ऊर्जा होती है उसका सूत्र क्या होता है, यू बराबर होता है एम जी एच। जी क्या होता है, इस पे यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई भी पिंड यहाँ पे ऊर्ध्वाधर दिशा में गति कर रहा है तो नीचे की तरफ एक यहाँ पे क्या होता है कि गुरुत्वा, एक गुरुत्वीय त्वरण कार्य करता है, ठीक, जिसको स्मॉल जी से हम दिखाते हैं। उस स्मॉल जी का मान यहाँ पे क्या होता है, एग्जैक्ट मान क्या होता है 9.8, लेकिन यहाँ पे कितना लेना है उसके अप्रॉक्स यानी 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये लेना है, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये m कितना है, m हमने m ही माना है, हमें नहीं दिया हुआ तो इसको हम m ही मान ले रहे हैं। G कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा, और ऊंचाई कितनी है, ऊंचाई ये है 5 मीटर, ठीक है। तो ये इस तरीके से यहाँ पे 5 मीटर आ गया, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा देखिए, ई वन कितना एक बटे दो गुणे एम गुणे जीरो का वर्ग हो जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या दस पचे पचास एम हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, जीरो का वर्ग जीरो और जीरो गुणे कुछ भी करेंगे तो ये पूरा मान जीरो आने वाला है, यानी ई वन कितना आ जाएगा, ई वन हमारा आ गया पचास एम, ठीक। ये हमारी क्या हो गई है, ये हमारी जो है यहाँ पे उच्चतम बिंदु पे कुल यांत्रिक ऊर्जा हो गई है, ठीक। अब हम यहाँ पे निकालते हैं ई टू का मान निकालते हैं क्या होगा, ठीक। तो ई टू बराबर क्या हो जाएगा, ई टू बराबर हो जाएगा क्या, K two plus U two. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, ई टू बराबर क्या, के टू क्या हो जाएगा, half M V two square plus यहाँ पे यू टू क्या हो जाएगा, एम जी एच टू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए, ई टू बराबर एक बटे दो गुणे एम गुणे यहाँ पे वी टू, वी टू कितना है देखिए, वी टू हमको दिया हुआ है यहाँ पे, जब इस बिंदु पे यहाँ पे जो है जो वेग है वो कितना है, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पे ये दिखा दे रहे हैं हम, यहाँ पे, यहाँ पे ये नीचे की तरफ इस तरीके से यहाँ पे क्या किस वेग से गिर रही है, किस दस मीटर पर सेकेंड, यानी यहाँ पे वी टू कितना हो जाएगा, दस मीटर पर सेकेंड। तो इसका मान रखते हैं यहाँ पे कितना हो जाएगा, दस का वर्ग। इसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, m गुणे जी का मान कितना है दस और एच टू का मान कितना है जीरो, ठीक। तो यहाँ से ई टू कितना आ जाएगा, ई टू हमारा आ जाएगा एक बटे दो गुणे एम गुणे सौ प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा, जब इंटू में जीरो है गुणे में जीरो है तो यहाँ पे ये सारा का सारा मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक।
तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इस दो से ये कट गया, कितना आ गया, पचास आ गया, यानी यहाँ से क्या ई टू कितना आ गया, ई टू यहाँ पे आ गया कितना, पचास एम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है हमने देखा कि जो ई वन का मान है वो ई टू के बराबर आ रहा है, ठीक है, यानी ई वन का मान ई टू के बराबर आ रहा है, या हम यूँ कह लें कि K one plus U one बराबर क्या आ रहा है, K two plus U two आ रहा है, ठीक। तो यहाँ पे जो है देखिए, यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे क्या है देखिए, यहाँ पे कुछ हम समझ सकते हैं, यहाँ पे क्या देखिए, इसके जो उच्चतम बिंदु पे जो है, उच्चतम बिंदु पे इसका we one zero होने के कारण क्या था कि इसकी जो गतिज ऊर्जा थी वो जीरो थी, ठीक है, गतिज ऊर्जा इसकी क्या थी, जीरो थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो इसकी कुल ऊर्जा थी, जो कुल यांत्रिक ऊर्जा थी, वो पूरी की पूरी यहाँ पे क्या था, स्थितिज ऊर्जा के रूप में थी। लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे क्या ऊंचाई कम होगी, इसकी स्थितिज ऊर्जा यहाँ पे कम होना स्टार्ट हो जाएगी और इसकी जो गतिज ऊर्जा है वो बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक। और इसके जो निम्नतम बिंदु यानी पृथ्वी तल पे क्या होगा कि जो स्थिति, इसकी स्थितिज ऊर्जा वो जीरो हो जाएगी और इसमें जो कुल ऊर्जा होगी वो केवल और केवल यहाँ पे गतिज ऊर्जा के रूप में ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए हमने देखा यहाँ पे इसके उच्चतम बिंदु और निम्नतम बिंदु, यानी यहाँ पे क्या है, एक ये बिंदु हमारे पास है, एक ये बिंदु है, ठीक है। इन दोनों बिंदुओं पे जो इसकी कुल ऊर्जा है, कुल यांत्रिक ऊर्जा है वो नियत है, ठीक है। तो यहाँ पे जो यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण का नियम है वो यही कहता है कि ऊर्ध्वाधर दिशा में जब कोई पिंड गति कर रहा हो मुक्त रूप से तो इसकी जो कुल यांत्रिक ऊर्जा है वो नियत रहती है। तो यहाँ से हम ये, हमने यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमने ये चीज़ सिद्ध कर दी कि ये आंकड़े अतः सिद्ध हुआ कि ये आंकड़े ये आंकड़े क्या कर रहे हैं, ये आंकड़े यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के नियम की पुष्टि कर रहे हैं, ठीक है, की पुष्टि कर रहे हैं। तो हमारे इस क्वेश्चन में हमसे यही पूछा गया, तो यही इसका आंसर हो गया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।